हेलो एवरीवन, मैं मिथुन सिंह स्वागत करता हूं आप सभी का। झारखंड के मिट्टी से जुड़े हुए जितने भी लाल इस वीडियो को देख रहे हैं, आपसे रिक्वेस्ट है आप अपने दोस्तों रिश्तेदारों तक इस वीडियो को ज़रूर पहुंचाएं ताकि उनके अंदर अवेयरनेस, जानकारियां, सही जानकारियां उन तक पहुंच सके। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। इस वीडियो की कुछ हाइलाइट्स मैं आपको बता देता हूं, इस वीडियो में किस किस टॉपिक पे बात की जाएगी, क्या क्या इन्फॉर्मेशन आपको शेयर किया जाएगा। JTET को होना है अथवा नहीं होना है, इसको लेकर हाई कोर्ट में कुछ मसले चल रहे हैं, इसके बारे में हम लोग जानने की कोशिश करेंगे। दूसरी बात, झारखंड में जो सहायक आचार्य की पचास हज़ार शिक्षकों की नियुक्ति दो चरणों में होने वाली है। याद रखिएगा, दो चरणों की बात मैं कह रहा हूं और ये दो चरण ही जो है ना पूरे झगड़े की फसाद है, इसके बारे में भी हम लोग जानेंगे। JTET 2012 और 16 में हुआ है, उसके बाद से अभी तक क्यों नहीं हुआ है, इस पे सरकार का क्या रुख रहने वाला है। और हमारे जो मूर्ख मंत्री, सॉरी शिक्षा मंत्री बोलना था, शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो हैं, उनका क्या पॉइंट ऑफ व्यू है आपको तो पता ही है। इस बारे में इस वीडियो में पूरी जानकारी आपको दी जाएगी। अगर आप पहली बार चैनल पे आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, घंटे वाला बटन नहीं दबाया है तो दबा लीजिए और अपना पॉइंट ऑफ व्यू जरूर कमेंट करके बताइए आप किस डिस्ट्रिक्ट से देख रहे हैं और सरकार के प्रति जो भी चीज़ें हो रही है आपका क्या पॉइंट ऑफ व्यू है, क्या आपका रवैया रहने वाला है। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं और सारे पॉइंट को बिल्कुल आसान भाषा में मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आप यहाँ से जो है हेडलाइन देख लो। शिक्षा के अधिकार के तहत हर साल JTET अनिवार्य था। ऐसा मैंने नहीं कहा, ऐसा खुद सरकार ने कहा था। सरकार ने खुद नियमावली बनाई थी कि हम लोग हर साल झारखंड में टेट की परीक्षा लेंगे, ऐसा सरकार ने कहा था, मेरे शब्द नहीं हैं। लेकिन ग्यारह साल में दो परीक्षाएं हुई है। लेकिन आप कोई एक एक बार का भी इतिहास उठाकर देख लो कि चुनाव में कभी भी व्यवधान हुआ हो, ऑब्स्टेकल आए हो कि एग्ज़ाम, I mean जो ये जो परीक्षाएं हैं ये रुक जाती है। JTET की परीक्षा हो या सौ तरह की सीजीएल की परीक्षा हो, वो रुक जाएगी। लेकिन कभी इलेक्शन रुका है इन नेताओं का, चाहे वो किसी भी पार्टी की हो, BJP, Congress, JMM, X Y Z, किसी भी पार्टी की हो, लेकिन इलेक्शन इनके नहीं रुकते, एग्ज़ाम रुक जाते हैं। आगे देखिए क्या क्या बातें लिखी गई है, क्योंकि आप अवेयर नहीं अवेयर नहीं हो, इस वजह से इस तरह की चीज़ों का सामना आपको करना पड़ता है। छः सालों से झारखंड टेट की परीक्षा नहीं हुई है। शिक्षक भर्ती से पहले झारखंड शिक्षक पात्रता परीक्षा हाईकोर्ट में आज सुनवाई होगी। हाईकोर्ट अब क्या निर्णय देता है इस पर, क्योंकि झारखंड में ना हाईकोर्ट के डंडे जब चलते हैं तभी सरकार की जो अक्ल है वो खुलती है। तो चलिए एक एक करके देखिए। झारखंड के डंडे का मतलब ये नहीं कि झारखंड के हाईकोर्ट जो है डंडे लेकर नेताओं के माथा पीटने लगते हैं। इसका सिंपल सा मतलब है कि जब तक हाईकोर्ट की फटकार नहीं लगती है, डांट डपट नहीं होती है, तब तक सरकार कोई भी कदम नहीं लेती है। सरकार सुप्त अवस्था में है, सोई हुई है। यहाँ से देखिए कुछ हाईलाइट्स हैं। झारखंड में शिक्षकों के पद पर नियुक्तियां होनी है, कितनी? पचास हज़ार। दो चरणों में ये बहालियां होगी। सारा मसला यहीं पे है, मैंने आपको पहले बताया था।
पहले चरण में सरकार का कहना है कि ये छब्बीस हज़ार छः सौ छियानवे पदों को भरेंगे। अब ध्यान देने वाली बात है, इतनी बड़ी वैकेंसी झारखंड जैसे छोटे राज्यों में अगर हो जाती है तो दोबारा ये 10 से 12 साल के बाद आएगी। मैं आपको लिख के देता हूँ, नहीं भरोसा मुझ पे, आप इतिहास उठाकर देख लो झारखंड में कितनी बार शिक्षकों की प्राइमरी पीआरटी और टीजीटी की बात कर रहा हूँ, कितनी बार वैकेंसी आई हुई है। खुद से आप सारी चीज़ों को फ्रेम बाय फ्रेम समझ सकते हो, सरकार क्या कर रही है और क्या करती है। अब देखिए मसला क्या फंसता है। JTET जिन्होंने पास कर रखा है उनका कहना है कि भैया हमें तो एग्ज़ाम नहीं देना, डायरेक्ट नौकरी दे दो। ठीक है भाई साहब, ये कब हुआ, ये कैसे होता है, मुझे तो समझ में नहीं आता। यहाँ पे करोड़ों लोग सीटेट परीक्षा पास करके बैठे हैं, वो भी बोलने लगे कि मुझे केबीएस में नौकरी दे दो, मुझे नवोदय विद्यालय में नौकरी दे दो, मुझे डी ट्रिपल एस बी में नौकरी दे दो। ऐसा होता है क्या? ऐसा तो होता नहीं है, आज तक मैंने नहीं सुना है। तो झारखंड टेट करके आप टीचर कैसे बन सकते हो, जस्ट टेल मी दैट. सरकार की जो 2013 की नियमावली है, 16 में वो नहीं चलेगी ना। समय के अनुसार चीज़ें बदलती है। ऐसे में सरकार को चाहिए कि एक बार झारखंड टेट की परीक्षा ली जाए, उसके बाद सारी जो रिक्त, जो रिक्त पद हैं उन्हें भरा जाए, क्योंकि जब नई परीक्षा ली जाएगी, नए बच्चे आएंगे, नए टीचर आएंगे, नई ऊर्जा के साथ चीज़ें बढ़ेगी, राज्य आगे बढ़ेगा। मैं ये नहीं कह रहा कि जिन्होंने JTET पास कर रखा वो बैल बुद्धि हैं, मूर्ख हैं। मैं कहता हूँ इनमें बहुत सारे मेरे भाई बहन हैं जो बहुत तेज़ है, बहुत कुशाग्र बुद्धि वाले हैं। ठीक है ना, अच्छी बात है, आपने जो JTET 2016 की परीक्षा पास की है, शुभकामनाएं हैं आपको। आप भी हमारे साथ मुख्य परीक्षा में बैठिए, जो JTET पास करेंगे नए वाले उनके साथ भी आप कंपटीशन करोगे ना, कंपटीशन करिए और एग्जाम दीजिए और जॉब लीजिए। मैं तो यहाँ सीधी सीधी एक बात कर रहा हूँ ना कि सबके लिए एक सीधी वाली लाइन पे खड़ा होकर दौड़ाया जाए। आप आगे दौड़ना चाहते हो, आगे बीच रेस में आप आगे बढ़ जाना चाहते हो और वहाँ से दौड़कर आप फिनिश करना चाहते हो, तो ये तो गलत बात है ना सर। ये तो मैं स्टूडेंट के लिए कह रहा हूँ जो JTET परीक्षा नहीं जो है करना चाहते हैं, वो कहते हैं कि भाई अगले चरण में नौकरी ले लेना। मैं कहता हूँ ठीक है, अच्छी बात है, कोई ज़रूरी नहीं है। अब मैं आपको बोलूँ कि आप साठ वर्ष में शादी कर लेना, अभी क्यों कर रहे हो? पच्चीस साल के बाद भी तो आपकी शादी हो ही जाएगी, साठ साल में कर लो, साठ साल में शादी। तो सिंपल सी बात है, जो चीज़ें जिस समय पे होनी चाहिए उसी समय पे होगी ना। अगर दस साल के बाद आपको नौकरी दी जाएगी तो कितने लड़के या लड़कियां ओवर एज हो जाएगी, उनका एज खत्म हो जाएगा। ऐसे में समझो उनके लिए क्या क्या कर रही है सरकारें। JTET 2012 और 16 में लिया गया था, मैंने आपको पहले बताया है। तो देखिए कुछ लड़कियां हैं, कुछ लड़के हैं जिन्होंने आपके लिए लड़ाइयां लड़ी है, मैं उनके नाम बता दूं, प्रिया कुमारी, प्रदीप महतो, अमित लाल, जिन्होंने देखिए केस नंबर भी मैं आपको बता देता हूं, W P S six seven six three बटा दो सौ बाईस में इन्होंने जो है हाई कोर्ट में याचिका दायर की है और सोमवार को इस पर जो है जिरह की जाएगी, इस पर सुनवाई की जाएगी और जज साहब बताएंगे कि झारखंड सरकार को फटकार लगाई जाए, या फिर शिक्षा मंत्री को आड़े हाथों लिया जाए कि क्या कर रहे हो आप, मूर्ख जैसे बयानबाजी करने के अलावा आपने किया क्या है शिक्षा के लिए। इनसे ये सवाल पूछे जाएं हाई कोर्ट के द्वारा, ऐसी हमारी आपकी सभी की कामना होगी। तो देखते हैं इस पर क्या अपडेट आती है और क्या न्यूज़ निखर कर सामने आता है। बने रहिएगा चैनल पे, आपको सारी जानकारियाँ मिलते रहेगी। यहाँ पे मैं न्यूज़ एंकर की तरह साउंड कर रहा हूँ, बट सॉरी फॉर दैट। नीचे कमेंट करके आप अपनी जानकारी, आपकी जो थॉट्स हैं, आपके जो पर्सनल ओपिनियन है, वो नीचे कमेंट करके आप ज़रूर रखें, अपने अपने ओपिनियन को नीचे रखें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें, सब्सक्राइब करें, साझा करें। Thank you so much for watching this video. Have a good day.